एक समय की बात है, एक शहर में एक स्कूल था। एक दिन हमेशा की तरह बच्चे उस स्कूल में जा रहे थे। सब बच्चों की प्रेयर के बाद क्लास भी शुरू हो गई थी, पर बस एक क्लास से बहुत ही शोर आ रहा था। शोर सुनकर साथ वाली क्लास की टीचर अपने क्लास के बच्चों को बिल्कुल भी पढ़ा नहीं पा रही होती। हद हो गई है इन बच्चों की, पता नहीं ये साथ वाली क्लास की टीचर क्या कर रही है जो बच्चे इतना शोर मचा रहे। अभी जाकर देखती हूँ। उस क्लास की टीचर साथ वाली क्लास में जाकर देखती है तो वहां कोई टीचर ही नहीं होती, इसलिए बच्चे शोर मचा रहे होते हैं। शोर किस लिए कर रहे हो तुम सब, और तुम्हारी टीचर कहाँ है?
मैम, हमारी मैम आज आई ही नहीं है।
अच्छा अच्छा, मैं अभी देखती हूँ कि वो क्यों नहीं आई अभी तक, पर तब तक तुम लोग बिल्कुल भी शोर नहीं करोगे। टीचर स्टाफ रूम में जाकर पता करती है कि फिफ्थ क्लास की टीचर क्यों नहीं आई। मैम, उन्होंने तो रिजाइन दे दिया है, वो अब नहीं आएंगी। अब अगले दिन स्कूल में इंटरव्यू शुरू हो जाते हैं। इंटरव्यू में एक बड़ी ही सुंदर सी लेडी टीचर को जॉब के लिए अपॉइंट किया जाता है। अब अगले दिन से वो ज्वाइन भी कर लेती है। सारे बच्चे नई टीचर को देख बड़े ही खुश होते हैं। उनके मन में ये भी आ रहा होता है कि पता नहीं नई टीचर डांटती है या नहीं, पर फिर भी बच्चे बड़े खुश होते हैं। बच्चों, आज से मैं आपकी क्लास टीचर हूँ। मेरा नाम मधु है और आज से मैं ही आपको पढ़ाऊंगी। हम्म, ओके मैम। देखो बच्चों, मुझे अपनी क्लास में किसी तरह का शोर, बदतमीजी और कोई भी शैतानी नहीं चाहिए। सब बच्चे अच्छे से पढ़ाई करेंगे, वरना मैं पनिशमेंट दूंगी। हम्म, बच्चों को लगता है कि सभी टीचर तो ऐसे ही बोलती हैं, तो इसमें डरने वाली कोई बात तो है नहीं। टीचर बच्चों को पढ़ाना शुरू कर देती है। बच्चे बड़े ध्यान से पढ़ भी रहे होते हैं, पर तभी शीना जो कि खिड़की के पास बैठी होती है, उसे खिड़की पर एक गिलहरी दिख जाती है। शीना का ध्यान अब पढ़ाई से हटकर उस गिलहरी पर चला जाता है। अरे शीना, क्या इस गिलहरी को देखे जा रही है? मैम कुछ लिख रही है बोर्ड पर, पहले उसे तो कॉपी में उतार ले। अरे वो मैं तेरी कॉपी से उतार लूंगी, अभी मुझे इसके साथ खेलने दे। वैसे भी मैम बोर्ड की तरफ देख रही है, उन्हें क्या पता मैं क्या कर रही हूँ। सारे बच्चे अपनी अपनी कॉपी में काम उतार लेते हैं। टीचर अब पलटती है और सारे बच्चों पर एक नजर घुमाती है। शीना, अपनी कॉपी लेकर आओ। शीना तो इतना सुनकर ही घबरा जाती है क्योंकि उसने तो कॉपी में एक शब्द भी नहीं लिखा होता। जी मैम, मैं? हाँ तुम, तुम्हारा नाम ही शीना है ना? पर आपको कैसे पता मैम, आपने तो हमारे नाम पूछे ही नहीं। मुझे सब पता चल जाता है। अब वहां खड़ी होकर क्या कर रही हो? जल्दी से कॉपी लेकर आओ। शीना डरते हुए अपनी कॉपी टीचर के पास लेकर जाती है। टीचर उसके हाथ से कॉपी लेती है तो उसमें एकदम खाली पेज होते हैं। टीचर शीना को एकदम गुस्से से लाल आंखों से देखती है। मैम मैम वो वो मैम सॉरी, अब वो मैम मेरे हाथ में दर्द था इसलिए मैंने कुछ नहीं लिखा। हाथ आगे करो। Ma'am ma'am sorry ma'am, please ma'am sorry. मैंने कहा हाथ आगे करो। शीना डरते हुए अपना हाथ आगे करती है कि तभी नई टीचर उसके हाथ पर डंडा उठाकर मारना शुरू कर देती है। शीना की चीख निकल पड़ती है और सभी बच्चे ये देख बहुत ही ज्यादा डर जाते हैं। अगर जो मुंह से आवाज निकाली तो इससे भी बुरी सजा दूंगी, समझी? आगे से आगे से ऐसा नहीं होगा मैम।
गलती हो गई, सॉरी मैम। शीना के हाथ टीचर मार मार कर बुरे कर देती है और उसके बाद वो उसको धमकी देती है, अगर जो मेरी शिकायत स्कूल या घर पर किसी से की तो पता है ना मैं क्या करूंगी। नहीं मैम, मैं किसी को नहीं बताऊंगी। अचानक लंच ब्रेक की घंटी बज जाती है। सब बच्चों को चैन की सांस मिलती है। टीचर के जाने के बाद सब बच्चे बात करने लगते हैं कि आखिर उनको कैसे पता चला कि शीना ने काम नहीं किया है, जबकि उनका मुंह तो बोर्ड की तरफ था। वो उसकी बहुत बुराई भी करते हैं। उन्होंने तो कभी इतनी बुरी टीचर देखी ही नहीं होती। अब मधु टीचर बाकी टीचर के साथ स्टाफ रूम में बैठ जाती है। अरे मैम, आप भी लंच करो ना हमारे साथ। नहीं, मुझे भूख नहीं है। इतना कहने के बाद मधु एक बोतल में से एक गिलास में दूध डालती है और उसी को एक सांस में पी जाती है। थोड़ा सा दूध टेबल पर गिर जाता है। मधु बिना सोचे उस गिरे हुए दूध को टेबल से चाट लेती है। ये देखकर बाकी टीचर हैरान ही रह जाती है। मधु को एकदम ख्याल आता है कि ये उसने क्या कर दिया। अरे वो <laughs> मुझे लगा कोई पेपर गीला ना हो जाए। खैर मैं चलती हूँ, मुझे एक फोन करना है। मधु के जाने के बाद सब टीचर एक दूसरे से बातें करने लगती हैं। आपने देखा इसने भी क्या किया? छी, दिखने में ऐसी और हरकतें कैसी। अब दिखी इसकी असली पर्सनैलिटी। <laughs> सब उस नई टीचर का बड़ा मजाक उड़ाती हैं, पर ये एक दिन की बात नहीं होती। हर रोज वो नई टीचर बस लंच में दूध ही पीती है। सबको ये बात बड़ी अजीब लगती है। नई टीचर किसी से कभी बात भी नहीं करती, वो बस अकेले रहती है और उसके चेहरे पर कोई मुस्कुराहट नहीं होती। एक दिन की बात है, जब हमेशा की तरह वो अपनी क्लास में बच्चों को पढ़ा रही होती है। राहुल उस दिन काम करके नहीं लाया होता और उसके डर के मारे हालत खराब हुई रहती है। वो सोचता है कि क्यों ना वो चुपके से क्लास के बाहर चला जाए, क्योंकि अब मैम उसको बहुत गंदे तरीके से मारेंगे। इसी डर की वजह से वो ऐसा करने पर मजबूर हो जाता है और जब टीचर बोर्ड की तरफ देख रही होती है तभी वो क्लास से बाहर जाने लगता है। पर जो उसके बाद होता है, सारे बच्चों की सांसें ही अटक जाती हैं। नई टीचर का आधा शरीर नीचे से नागिन का बन चुका होता है और वो राहुल को अपनी पूंछ में लपेट लेती है।
बचाओ बचाओ, ये तो चुड़ैल नागिन Teacher है। मैम मैम मुझे छोड़ दो, प्लीज मैम प्लीज मुझे छोड़ दो।
खबरदार जो मुंह से आवाज निकाली, पता है मेरे शरीर में कितना जहर है? अगर मैंने किसी को डस लिया ना तो वहीं तड़प तड़प कर मर जाओगे। <laughs> तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी क्लास से भागने की? एक तो काम नहीं किया और ऊपर से मेरी क्लास से भागने की जुर्रत की तुमने। अब तो तुम्हें अच्छी सजा मिलेगी। <laughs> राहुल उस चुड़ैल नागिन टीचर की पूंछ से लिपटा हिल भी नहीं पा रहा होता। सारे बच्चे डर के मारे अपने अपने बेंच में छुपने लगते हैं। वो डर की वजह से चिल्ला भी नहीं पाते, पर इतने में चुड़ैल नागिन टीचर को बाहर से किसी दूसरी टीचर के आने की आहट होती है। खबरदार जो किसी के आगे कभी मेरे बारे में मुंह खोला, जिसने भी ऐसा किया तो मैं उसको डस लूंगी। एकदम से चुड़ैल नागिन टीचर अपने वापस पहले वाले सुंदर रूप में आ जाती है और तभी दूसरी टीचर भी वहां पहुंच जाती है। मैम आप अभी के अभी स्टाफ रूम में आ जाइए, प्रिंसिपल मैम ने कोई मीटिंग रखी है।
ठीक है, मैं बस अभी आती हूँ, आप चलिए। चुड़ैल नागिन टीचर बच्चों को घूरती हुई वहां से दूसरी टीचर के साथ चली जाती है। उसके जाते ही राहुल जोर जोर से रोने लगता है।
मैं कल से स्कूल नहीं आऊंगा, नहीं आऊंगा।
राहुल, तुम रो मत, वो हमारा कुछ नहीं करेगी। ऐसा होता तो हम में से कोई स्कूल नहीं आता, पर हम अपने मम्मी पापा को भी कुछ नहीं बता सकते और बिना मतलब वो हमारी छुट्टी भी नहीं होने देंगे।
हाँ, और इस चुड़ैल नागिन टीचर को सब पहले से पता चल जाता है। हम कुछ नहीं कर सकते शीना, हम कुछ नहीं कर सकते।
राहुल बहुत रोता है और उसके साथ बाकी बच्चे भी बहुत ही परेशान होते हैं कि आखिर वो क्या करे। कुछ दिन ऐसे ही निकल जाते हैं और फिर बच्चों की तीन दिन की छुट्टियां पड़ जाती हैं। ये मत सोचना कि तुम मुझसे बच जाओगे, तीन दिन बाद तुम यही होंगे मेरे पास। <laughs> तीन दिन की छुट्टी पड़ते ही बच्चों की खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं होता। वो इतने खुश होते हैं जैसे पता नहीं उन्हें क्या ही मिल गया हो। पर जैसे ही तीन दिन पूरे होते हैं, सब बच्चे स्कूल जाने के नाम पर रोने लगते हैं। बड़ी मुश्किलों से सबके माता पिता उनको स्कूल भेजते हैं। स्कूल जाने के बाद उनको उसी चुड़ैल नागिन टीचर का सामना करना पड़ता है। <laughs> आ गए मेरे प्यारे बच्चों, चलो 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 जल्दी से अपना काम निकालो। कुछ बच्चों का काम पूरा ही नहीं होता तो बस उन बच्चों को वो पहले की तरह अपनी पूंछ में लपेट कर पूरी क्लास में घुमाने लगती है। वो उनकी इतनी बुरी हालत कर देती है कि बच्चे उठने के काबिल भी नहीं रहते और वहीं जमीन में गिर जाते हैं। उस दिन बच्चों के साथ चुड़ैल सबसे ज्यादा बुरा करती है। बच्चे तो बस छुट्टी होने का इंतजार करने लगते हैं। फिर अगले दिन बाल दिवस होता है और सभी बच्चों को ग्राउंड में बुलाया जाता है। प्रिंसिपल ने बच्चों के लिए कुछ मनोरंजन के इंतजाम भी कर रखे होते हैं। बच्चे बड़े मजे से सब देख ही रहे होते हैं और आखिर में एक सपेरा बच्चों को सांप का खेल दिखाने लगता है। सपेरे को देख मधु बेचैन हो उठती है। सपेरा बीन बजाता रहता है और थोड़ी देर में ही मधु झूमने लगती है। झूमते झूमते वो सपेरे के पास पहुंच जाती है और चुड़ैल नागिन में बदल जाती है और नाचने लगती है। हे भगवान, ये क्या है? ये तो चुड़ैल नागिन है। ये सब क्या हो रहा है? इन तीन दिनों की छुट्टियों में स्कूल की हर क्लास में कैमरा लगाया गया था। मैंने उस चुड़ैल को इस कैमरे में देख लिया था और प्रिंसिपल को बताया। इसने इतने दिनों से बच्चों को बहुत ज्यादा परेशान किया हुआ है। आज इस चुड़ैल नागिन को पकड़ने के लिए इस सपेरे को बुलाया गया है। ये सपेरा मेरा कुछ नहीं कर पाएगा, कोई मुझे नहीं पकड़ पाएगा। सपेरा बीन बजाता चला जाता है और चुड़ैल नागिन खुद को नाचने से रोक ही नहीं पाती। नाचते नाचते वो इतनी मगन हो जाती है कि वो कब सपेरे के पिटारे में चली जाती है उसे पता भी नहीं चलता। उसके आते ही सपेरा पिटारे के ढक्कन को जल्दी से बंद कर लेता है। निकालो मुझे बाहर!
हम्म अब तू इस पेटारे से कभी बाहर नहीं आएगी। बहुत दुखी कर लिया तूने मासूम बच्चों को।
सपेरा उस पिटारे को अपने साथ ले जाता है। उसके बाद उनकी पुरानी टीचर स्कूल वापस आ जाती है, जिसे बच्चे खुशी से गले लगा लेते हैं।